Good morning students. Today our subject is Hindi reader. Today I will teach you chapter 9 कुओं का विवाह। चैप्टर का नाम है कुओं का विवाह। यह एक किस्सा है, ठीक है। यहाँ मैं आप लोगों को एक सुल्तान के बारे में बताऊंगी, ठीक है, और उनके राज्य के बारे में बताऊंगी कि वो कैसे थे।
तो देखिए स्टूडेंट्स, सी ये एक सुल्तान है, ठीक है, ये बैठे हुए हैं। तो दिल्ली के सुल्तान हमेशा ऐसे मसले तलाशते थे जिन्हें आधार बनाकर वे अपने पड़ोसी राज्यों के साथ युद्ध करके उन्हें अपनी। एक दिन दिल्ली के सुल्तान के मन में इसी तरह विचार आया। उसके अनुसार उसका यह विचार विजयनगर पर चढ़ाई करने के लिए खास बहाना बन गया। उस समय विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय थे। उसने तुरंत अपने दूत को बुलाया और अपने हाथों से संदेश थमाते हुए विजयनगर जा कर जाने का आदेश दिया। तो दूत जो है सुल्तान की आज्ञा से विजयनगर पहुंच गया। संदेश जो है राजा कृष्णदेव राय के सामने पढ़ पढ़ने लगा वो। तो उसमें लिखा था कि हम विजयनगर के सभी कुओं को दिल्ली के दो कुओं के विवाह में शामिल होने की दावत देते हैं। वास्तव में इन कुओं के विवाह में शामिल होने होना अनिवार्य है और दावत न स्वीकार करना सुल्तान के की तौहीनी मानी जाएगी, यानी कि बेइज्जती मानी जाएगी। तो राजा और उनके सभी मंत्री इस तरह का संदेश पर एकदम आश्चर्य हो गया उनको कि ये क्या है, किस तरह का संदेश भेजा है सुल्तान। बहुत बार पूछने पे दूत ने कुछ नहीं बताया। देखिए ये दूत है और ये राजा कृष्णदेव राय है। शुरू में मैं आप लोगों को बता बताई थी ना कि सुल्तान है, बट ये राजा कृष्णदेव राय हैं, ठीक है। जब राजा ने बार बार पूछा और वो जो दूत गया था वो कुछ नहीं बताया और वो जल्दी ही दिल्ली वापस लौट गया। अब राजा कृष्णदेव राय को समझने में तनिक देर नहीं लगी कि सुल्तान चाहता क्या है। वे समझ गए कि सुल्तान विजयनगर पर आक्रमण करने का बहाना ढूंढ रहा है। तो इस विपत्ति के समय उन्हें कुछ समाधान सूझ ही नहीं रहा था और सारे दरबारी एकदम चिंता में पड़ गए थे। तो उसी समय तेनालीराम दरबार में आ गए। तो तेनालीराम ने जो निमंत्रण पत्र को पढ़ा और ठहाके मारकर जोर जोर से हंसने लगे। फिर राजा की तरफ मुड़े और कहने लगे कि बस इतनी सी बात आपके आपको परेशान कर गई कर गई, आप इतनी सी बात से परेशान हो गए, आप इसकी जिम्मेवारी मुझ पर छोड़ दें, मैं उचित उत्तर लिखकर भेज दूंगा, ठीक है। ऐसे बोले। कौन बोले? तेनालीराम बोले।
अगले दिन सुबह अन्य दिनों की तरह दरबार लगा, लेकिन उस दरबार में एकदम खामोशी थी, सब लोग चुपचाप थे। राजा को यह तक ज्ञात नहीं था कि आखिर तेनाली के पास योजना क्या है। तो तेनाली राजा के पास गया और उन्हें अपना उत्तर थमाते हुए बोले कि महाराज, मेरे इस उत्तर को पढ़ लीजिए और संदेश में लिखा था, ओ दिल्ली के महान सुल्तान। मतलब कि तेनाली ने संदेश में क्या लिखा है? ओ दिल्ली के महान सुल्तान, आपने अपने राज्य में खुशी के इस बड़े अवसर पर हमें और हमारे कुओं को याद रखा, यह हमारा बड़प्पन है। उन्होंने संदेश में क्या लिखा है कि आपने हमें याद रखा और हमारे कुओं को याद रखा, ये आपका बड़प्पन है। लेकिन जहाँ तक आप, आपकी कुओं के विवाह में हमारे कुओं की शामिल होने की बात है तो हमारे कुएँ अब भी बहुत नाराज़ हैं, क्योंकि उन्हें विवाह में शामिल होने का निमंत्रण देने आपके कोई कुएँ स्वयं नहीं आए। इसलिए उन्हें मनाने के लिए पहले आप अपने राज्य के कुएँ यहाँ भेजें ताकि वे स्वयं आकर अपना विवाह में हमारे कुओं को आमंत्रित करें। अब देखिए बच्चों, स्टूडेंट्स, देखिए तेनालीराम ने कितना घुमा के उत्तर लिखा है ना। देखिए ध्यान से। उसके बाद मुझे विश्वास है कि हमारे सभी कुएँ शांतिपूर्वक आपके राज्य में आकर इस खुशी में शामिल हो सकेंगे। अब इस तरह का संदेश जो है सुल्तान के पास भेजा गया। तेनालीराम के द्वारा लिखा गया संदेश कृष्णदेव राय भिजवा दिए सुल्तान के पास। जब यह संदेश दिल्ली पहुंचा और सुल्तान को पढ़कर सुनाया गया तो वो क्रुद्ध होने के बजाय, यानी कि गुस्सा होने के बजाय जोर जोर से हंसने लगे। उसने विजयनगर की बुद्धिमत्ता की दिल से प्रशंसा की और अपने दूत के हाथों बहुत सारे उपहार राजा को भिजवाए। तो देखिए बच्चों, सबके जीवन में दुख दर्द और विपत्ति का समय आता है कभी न कभी, है ना। तो विपत्ति आने पर चिंता में कभी नहीं पड़ना चाहिए। धीरज खो देना या फिर हाथ पे हाथ रखकर बैठ जाना, ये समझदारी नहीं कही जाती है। ऐसे व्यक्ति जीवन में कभी कामयाब नहीं हो पाते हैं, उन्हें सदा हार ही देखना पड़ता है। इसके विपरीत जो आदमी हर विपत्ति का सामना हिम्मत और साहस से करता है और बुद्धिमत्ता से काम लेता है, बुद्धिमत्ता यानी क्या, बुद्धिमानी से काम लेता है, वो परिस्थितियों को तुरंत अपने हित में करके विपत्ति को दूर कर देता है, है ना। तो हम लोगों को अपने अंदर इसी तरह के गुण पैदा करने चाहिए, है ना। तो आप लोग अपने अंदर इसी तरह के गुण पैदा करो जो तुमको हर स्थिति में दृढ़ता से धैर्य और हिम्मत दे। अब इस इस कहानी को आप लोग दो से तीन बार पढ़ेंगे, ठीक है। ये बहुत अच्छी स्टोरी है और कहानी जब समझ में आ जाए उसके बाद आप लोग डेट लिखोगे कॉर्नर पे,
और चैप्टर का नंबर लिखेंगे और चैप्टर का नाम लिख के शब्द और उनके अर्थ लिखेंगे। देखिए ये शब्द और उनके अर्थ है, ये आप लोगों का क्लास वर्क है, ठीक है। Till the thank you.